श्री गुरुदेव दत्त, गुरुदेव दत्त, गुरुदेव दत्त। कारंजा वासियों को मेरा बहुत बड़ा जय हिंद। इसके पहले कि मैं मेरा भाषण शुरू करूं, मैं Sharad Vyakhyanmala के सभी कार्यकर्ता परमादरणीय श्री प्रमोद जी दही हंडेकर, इनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूं कि मुझे यह अवसर दिया ताकि मैं आप सबसे चर्चा कर सकूं। मैं एक सैनिक हूं और एक सैनिक होने के नाते यह मेरा कर्तव्य है कि मैंने मेरे देशवासियों को यह बताना चाहिए कि एक सैनिक किस प्रकार सीमा के ऊपर दिन रात रहकर अपनी देश की रक्षा करता है। और इसीलिए मैं अपना दायित्व समझती हूं कि किसी भी कार्यक्रम की शुरुआत हमने सैनिकों को श्रद्धांजलि अर्पण करने के बाद ही करनी चाहिए, क्योंकि हम यहां से शांति से बैठ पाते हैं, हम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी जी पाते हैं, हम हंसी खुशी अपने परिवार के साथ रह पाते हैं, दोस्तों के साथ रह पाते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ उन सैनिकों की बदौलत जो दिन रात हमारी सीमा की रक्षा करते हैं। जैसे इंग्लिश में एक वाक्य है, we owe our freedom to those soldiers. बिल्कुल सही वाक्य है। उन सारे शहीदों को श्रद्धांजलि जिन्होंने हमारे देश को स्वतंत्रता प्राप्त करवाने के लिए अपने प्राणों की आहुति दी है, तथा स्वतंत्रता के बाद हमारे देश ने जितनी भी लड़ाइयां लड़ी हैं, उन सारी लड़ाइयों में जितने सैनिक शहीद हुए हैं और आज जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों से लड़ते हुए भी जितने सैनिक शहीद हो रहे हैं, उन सारे शहीदों को श्रद्धांजलि देते हुए मैं उनके लिए कहना चाहूंगी, भूल कर संघर्ष की सारी व्यथाएं, लिखी तुमने शौर्य की नूतन कथाएं, तुम चले तो चली कितनी प्रार्थनाएं, तुम गिरे तो रो पड़ी सारी दिशाएं, विदा तुमको दे रहे धरती गगन, राष्ट्र के प्रहरी तुम्हें शत शत नमन, राष्ट्र के प्रहरी तुम्हें शत शत नमन। आज का जो विषय है, pakistan भारत की रणनीति, यह विषय आज के इस अवसर के ऊपर मैंने इसलिए चुना क्योंकि हाल ही में अनुच्छेद 370 ये जम्मू कश्मीर से हटाया गया है और वहां की जो स्थिति है वो अभी धीरे धीरे बदल रही है।
इसके बाद भारत और pakistan के संबंध किस प्रकार होंगे, किस प्रकार हमारी रणनीति होनी चाहिए pakistan को लेकर, और किस प्रकार हमने अपने देश की तरक्की को सबसे प्रथम रखना चाहिए, इसके ऊपर मैं थोड़ा सा प्रकाश डालना चाहती हूं इस व्याख्यान में। लेकिन शुरुआत में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगी आपको, भारत और pakistan के संबंध कैसे थे, ये दोनों देश बने कैसे, उसके बाद आतंकवाद फैला कैसे, और इस आतंकवाद से ग्रस्त जम्मू कश्मीर के वजह से भारत और pakistan के संबंध इतने खट्टे क्यों हो गए। मैं शुरुआत करती हूं, भारत और pakistan ये दो राष्ट्र बने थे। जब हमें स्वतंत्रता मिली थी तब टू नेशन थियोरी के तहत दो राष्ट्र बने थे। एक था pakistan जो मुस्लिम राष्ट्र था, और दूसरा था हिंदुस्तान भारत। 1937 में मोहम्मद अली जिन्ना जो कांग्रेस के थे, लेकिन बाद में वो मुस्लिम लीग में ज्वाइन हुए, वहां पर जो चुनाव हुआ था उस चुनाव में उनका जो नारा था वो नारा था कि सेव मुस्लिम्स ऑफ india. इस नारे को लेकर उन्होंने वो चुनाव लड़ा था। लेकिन कहीं ना कहीं हमारे देश में इस नारे को बहुत ज्यादा अहमियत नहीं दी गई और उस इलेक्शन में कांग्रेस ये बहुत ज्यादा वोटों से विजयी हुआ। फिर मोहम्मद अली जिन्ना ने अपना जो स्लोगन था उसे बदला और उसे किया सेव इस्लाम। और फिर उन्होंने ये डिमांड डाली हमारे ब्रिटिशरों ने जितने जितने साल हमारे ऊपर राज किया था कि हमें दो राष्ट्र चाहिए, एक राष्ट्र जो इस्लाम का हो और दूसरा राष्ट्र जो हिंदुस्तान का हो। इन दो धर्मों के ऊपर इस देश का बंटवारा हुआ। जब बंटवारा हुआ तब पूर्व उत्तर प्रदेश के बहुत सारे जो मुसलमान थे वो वहां से निकलकर कराची में चले गए। कराची में वो जब रहने लग गए तो उन्हें pakistan में मुहाजिर के नाम से जाना गया। ऐसा नहीं था कि pakistan में बाकी धर्मों के लोग नहीं थे, बाकी धर्मों के भी लोग थे, लेकिन क्योंकि pakistan में मोहम्मद अली जिन्ना ने ये एक गुस्सा भर दिया था pakistan वासियों के दिलों में कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन ये भारत है, और सबसे बड़ा दुश्मन जो भारत है उसका जो मुकुट है यानी कश्मीर, उसे हमें हथियाना है। ये मोहम्मद अली जिन्ना ने जब हमें स्वतंत्रता मिली तब से ये जन्म घुट्टी हर बच्चे को पिलाई जो pakistan में जन्म लेता था। जब नया बच्चा जन्म लेता है तब हम उसे जन्म घुट्टी पिलाते हैं ताकि उसकी सेहत बने, उसकी तरक्की हो। लेकिन आज भी pakistan में जब भी कोई बच्चा जन्म लेता है तब उसे ये झूठ पिलाया जाता है कि कश्मीर जो है ये pakistan का है और कश्मीर को हथियाना ये pakistan का मकसद है। तब तक हम पाकिस्तानी शांत नहीं बैठेंगे जब तक कश्मीर हमारा नहीं होगा। 1947-48 की जो हमारी स्वतंत्रता का युद्ध जो था, तब pakistan ने काफी घुसपैठिए भेजे हमारे देश में, जम्मू कश्मीर में, क्योंकि उन्हें जम्मू कश्मीर को हथियाना था। उन घुसपैठियों को जम्मू कश्मीर से बाहर निकालने के लिए भारतीय फौज भी निकल पड़ी थी। भारतीय सेना यह सफल हो रही थी पूरे जम्मू कश्मीर से यह पाकिस्तानियों को बाहर खदेड़ने के लिए। लेकिन तब के हमारे प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, इन्हें युद्ध और जंग ये पसंद नहीं था। उन्होंने कहा कि हमने ये रोकना चाहिए, हमें यूनाइटेड नेशंस जाना चाहिए। लेकिन तब के हमारे जो गृह मंत्री थे Sardar Patel, man of steel, iron man, उन्होंने कहा कि पंडित जी मत जाइए यूनाइटेड नेशंस, अगर यूनाइटेड नेशंस आप अभी गए तो यूनाइटेड नेशंस तुरंत सीज फायर ऑर्डर करेगा, युद्धबंदी पुकारेगा, और जब युद्धबंदी पुकारेगा तब दोनों सेनाएं जहां पर भी हैं वहां पर उन्हें रुकना पड़ेगा। जो जिसके पास हिस्सा है वो उसके पास चला जाएगा। आप अभी मत जाइए, हमारी सेना पूरे जम्मू कश्मीर से पाकिस्तानियों को खदेड़ रही है, खदेड़ने दीजिए और फिर जाइए आप यूनाइटेड नेशंस। लेकिन पंडित नेहरू नहीं माने।
पंडित नेहरू गए यूनाइटेड नेशंस, जैसे इन्होंने सोचा था वैसे ही हुआ। यूनाइटेड नेशंस ने पुकारा युद्धबंदी। दोनों सेनाएं जहां पर भी थी वहां पर रुक गई। जहां पर यह सेनाएं रुक गई उसे हम कहते हैं लाइन ऑफ कंट्रोल। उस तरफ का जो इलाका है वो है पाक व्याप्त कश्मीर और इधर का जो हमारा इलाका है वो है जम्मू कश्मीर। यानी आज भी वो ऊपर का हिस्सा पाक व्याप्त कश्मीर ये pakistan के पास है, करीब 35% pakistan के पास है। और आज की यह परिस्थिति है कि पाक व्याप्त कश्मीर में आतंकवादी संगठनाएं जिन्हें pakistan की आर्मी और pakistan की आईएसआई ट्रेनिंग देती है, उनके करीब 50 से ज्यादा ट्रेनिंग कैंप्स ये चलते हैं और वहीं से आतंकवादी घुसपैठ करते हैं, एलओसी को पार करते हैं और हमारे इस देश के अंदर आते हैं। यहीं पर यह बैर समाप्त नहीं हुआ था, वहां से तो ये चिंगारी जल उठी थी। चिंगारी जब जल उठी थी उसके बाद pakistan ये शांति से बैठने वाला राष्ट्र नहीं था, क्योंकि pakistan के दिल में और दिमाग में कहीं पर ये एक बहुत बड़ी आग जल रही थी कि कश्मीर ये मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया है और इस एरिया को हमने हथियाना चाहिए। लेकिन राजा हरि सिंह ने जो भारत के साथ करार किया था उसके चलते वो हिस्सा हमारा था, है और रहेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। हमारे सैनिकों ने इस शुरुआती की लड़ाई में अपने प्राणों की आहुति दे दी, जी जान लगाकर लड़ाई लड़ी। आपकी जानकारी के लिए, हमारा भारतीय सैनिक जब जंग पर जाता है तब क्या होगा इसकी फिक्र नहीं करता वो। उसका सिर्फ एक ही लक्ष्य होता है कि मेरा दुश्मन सामने है, मुझे मेरी मातृभूमि को बचाना है। देश का प्यार, इस चीज को सैनिक सबसे ज्यादा अहमियत देते हैं। हमारे कवि मित्र हैं कर्नल डॉक्टर वीरेंद्र प्रताप सिंह, राष्ट्रकवि हैं, बहुत सुंदर कविताएं करते हैं। वो अपनी चंद पंक्तियों में कहते हैं, मैं भारत का सिपाही, केवल इतना ही मेरा परिचय है, जान हथेली पर रखता हूं, मुझको न किसी का भय है, देह मिट्टी का, मेरा मस्तिष्क इस परिवेश का है, धमनियों में दौड़ता फिरता ये रक्त मेरे देश का है, बंधनों के मोह सारे आज पीछे छोड़ आया, सामने है लक्ष्य मेरा, देर बस आदेश का है।
उसके बाद 1962 का भारत चीन का युद्ध हुआ। उस युद्ध का नतीजा क्या हुआ यह हम सबको पता है। pakistan ने यह सोचा कि 62 की हार के बाद भारत शायद कमजोर हो गया है और यह अच्छा मौका है भारत को इसी वक्त पर हम फिर से हमला करें और कश्मीर को हथियाएं। इसीलिए 1965 की भूल pakistan कर बैठा। 1965 में हम लोग कराची तक अंदर पहुंच गए थे, लेकिन ताशकंद अग्रीमेंट की वजह से हमें जो हिस्सा हमने लिया था वो हमें वापस कर दिया। वास्तविक रूप से भारत ये शांतिप्रिय राष्ट्र है। जंग हो या हमारी इच्छा नहीं होती, लेकिन दुश्मन अगर हमारी तरफ टेढ़ी आंखों से देखता है तो हम ये हिम्मत रखते हैं, ताकत रखते हैं, शौर्य रखते हैं कि उन आंखों को हम नोच डालें। क्योंकि भारत ये बेसिकली एक बहुत संवेदनशील राष्ट्र है। हमारे इस विशाल देश में कितने धर्म, पंथ, जातियां हम समेट कर लेते हैं। इस राष्ट्र ने दुनिया को राह दिखाई है। वसुधैव कुटुंबकम ये हम बोलते हैं। इस बोली के ऊपर हमारा देश आज विश्वगुरु बनने के मार्ग पर है। और इसीलिए भारत ने यह कभी भी नहीं चाहा कि हमने किसी की जमीन हड़पनी चाहिए, लेकिन यह हमारा जो पड़ोसी है यह कई बार हमारी कमजोरी, हमारी शांतिप्रियता को समझता है, हमारी कमजोरी। और इसी को मद्देनजर रखते हुए 1965 की लड़ाई हुई, जिसमें pakistan को करारी हार ये देखनी पड़ी। उसके बाद 1971 की जो लड़ाई हुई थी उसमें तो हमने pakistan के दो टुकड़े कर दिए थे, एक नया देश बना दिया था बांग्लादेश, जहां पर 93,000 युद्ध कैदी हमने pakistan के पकड़े थे। देखिए, भारत की जो परंपरा है, संस्कृति है भारत की, वो इतनी उत्तम है, इतनी अच्छी है कि ये जो युद्धबंदी हमने पकड़े थे उनको हमने रहने, खाने, पीने की बहुत अच्छी इनकी व्यवस्था की थी।
ये जितने भी दिन हमारे साथ थे, उनको खाना पीना रहना ये सब इसके लिए हमने अच्छा इंतजाम किया था। हमने ये कभी भी ये किया नहीं कि किसी भी शरणार्थी को या किसी भी युद्ध कैदी को हम कोई किसी भी प्रकार की चोट पहुंचाए। लेकिन उसी के विपरीत pakistan, कारगिल में कैप्टन सौरभ कालिया ये जब अपनी टुकड़ी, सैनिकों की टुकड़ी को लेकर pakistan गए थे, तब किस प्रकार बर्बरता करके इस शूरवीर सैनिक का शरीर इन्होंने भारत को वापस किया था। कैप्टन सौरभ कालिया की आंखें बाहर निकाली थी, उनकी जीभ निकाली थी बाहर, उनके कानों में गर्म सुई डाली थी, उनके हाथ काट दिए थे, उनकी उंगलियां काट दी थी। इस प्रकार बर्बरतापूर्वक शरीर को हमारे देश को सौंपा था। यह pakistan का कल्चर है और यह हमारे देश का कल्चर। कारगिल के युद्ध में जितने पाकिस्तानी सैनिक शहीद हुए थे, ये पाकिस्तानी जो बचे थे या pakistan नाम के इस राष्ट्र ने अपने इन सैनिकों को जो शहीद हुए थे उनके देश के लिए, उनका पार्थिव शरीर लेने के लिए भी नहीं आए। लेकिन हमारी भारतीय सेना ने इनका बाइज्जत क्रियाकर्म किया, pakistan के झंडे में लपेटा और इन्हें अदब से दफनाया। ये हमारी संस्कृति है। लेकिन pakistan ये राष्ट्र क्या समझेगा, जो राष्ट्र अपने खुद के नागरिकों के ऊपर इतनी बर्बरता करता है, चाहे आप बलूचिस्तान लो, चाहे सिंध लो, चाहे पंजाब लो, चाहे पश्तून लो, अपने खुद के नागरिकों को इतना ज्यादा टॉर्चर करता है, वो इन चीजों को क्या समझे। लेकिन समझना ये हमारे देश के कुछ लोगों को है, जिन्हें मैं कहती हूं बौद्धिक आतंकवाद। अनुच्छेद 370 निकालने के बाद हमारे देश में एक बहुत बड़ा लहर चला। यह दो प्रकार का लहर था। एक प्रकार का लहर यह था उन लोगों का जो लोग हमारे सरकार का साथ दे रहे थे कि अनुच्छेद 370 निकाला, और एक दूसरे प्रकार के लोग थे जो ये कह रहे थे कि ये निकालना नहीं चाहिए था, हमारे वहां के जम्मू कश्मीर के भाइयों बहनों को क्या लगेगा।
आप मुझे बताइए, अनुच्छेद 370 जब वहां पर था तब वहां पर तरक्की नाम की कोई चीज नहीं थी। आप में से कई लोग जम्मू कश्मीर में सैलानियों के रूप में गए होंगे, मैं खुद गई हूं वहां पर। ना वहां पर कोई बड़ा अस्पताल है, ना कॉलेजेस है, ना बड़े बड़े स्कूल्स हैं जैसे हमारे यहां पर हैं। वहां पर एक भी सिनेमा हॉल नहीं है, शॉपिंग मॉल्स नहीं है वहां पर। जैसे आप और हम यहां पर रात को बैठकर Sharad Vyakhyanmala सुन पाते हैं, वहां पर 7 बजे के बाद शाम को कोई निकल नहीं सकता। वहां पर जो माहौल है वो बहुत अलग था। उसका एक कारण है, उसका कारण यह है कि जितना पैसा भारत सरकार जम्मू कश्मीर के सरकार को देती थी, वो सारा पैसा जम्मू कश्मीर की जो सरकार थी वो हड़प लेती थी और वो सिर्फ अपने जेब भरने के लिए उन पैसों का इस्तेमाल करती थी और बचा कुचा पैसा ये अलगाववादियों में बांटती थी, जो अलगाववादी जम्मू कश्मीर में आतंकवाद फैलाते थे। जम्मू कश्मीर में सिर्फ दो राजनीतिक पार्टियां हैं, एक नेशनल कॉन्फ्रेंस अब्दुल्ला साहब की और दूसरी पीडीपी मुफ्ती साहब और अभी उनकी बेटी महबूबा मुफ्ती। सिर्फ ये दो पार्टियां ये इतने सालों से जम्मू कश्मीर पर राज करती आ रही हैं। यहां के जो अलगाववादी लोग हैं, उन अलगाववादी लोगों की भी एक विशेषता है, उनमें भी अलग अलग मत हैं। एक जो संगठन है वो चाहता है कि जम्मू कश्मीर ये भारत और pakistan से दोनों से अलग हो। एक संगठन है जो चाहता है कि कश्मीर का जो है वो विलय pakistan में होना चाहिए। एक जो संगठन है वो कहता है कि ठीक है, हम जैसे हैं वैसे ठीक है, लेकिन हमें और आप स्पेशल और स्पेशल पावर्स दो। ऐसे अलग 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 राय हैं। इन सारी चीजों की जो जड़ है, क्योंकि भारत और pakistan के संबंध सिर्फ कश्मीर की वजह से बिगड़े हुए हैं, इन सारी चीजों की जड़ pakistan में पैदा हुई थी। 1971 के युद्ध के बाद जनरल जियाउल हक जो pakistan के राष्ट्रपति थे, उनको यह अच्छी तरह से समझ गया कि भारत और pakistan का अगर युद्ध होता है तो pakistan कभी भी जीत नहीं पाएगा। उसका कारण है, आपने देखा होगा आमतौर पर जब भी हिंदुस्तान pakistan का क्रिकेट मैच होता है तब हर भारतवासी के दिल में एक धुक धुक होती है कि पता नहीं कौन जीतेगा, और शायद यह डर लगा रहता है कि हम हार जाएंगे। लेकिन जब भी हिंदुस्तान pakistan का युद्ध होता है, हर भारतवासी के दिल में गारंटी होती है कि हम ही जीतेंगे।
फिर चाहे वो 1965 हो, 71 हो, 99 का कारगिल युद्ध हो, या सर्जिकल स्ट्राइक हो, या बालाकोट एयर स्ट्राइक हो। यह क्यों होता है? क्यों होता है? यह इसीलिए होता है कि भारत का सैनिक ये पैसे के लिए लड़ाई नहीं लड़ता। माफ करिए, कई क्रिकेट प्रेमी यहां पर होंगे, लेकिन बुरा लगे तो माफ करना, लेकिन यह सत्य बात है। आपके क्रिकेटर्स जो हैं वो क्रिकेट खेलते हैं पैसे के लिए। एक एक मैच के लिए उनको कितने कितने करोड़ रुपए मिलते हैं। चाहे वो हार जाए तो भी उनको करोड़ रुपए मिलते हैं, लेकिन हम सैनिक, हम शहीद हो जाते हैं देश के लिए, लेकिन हम कभी यह नहीं सोचते कि हमें कितना पैसा मिल रहा है, कितना करोड़ मेरे परिवार को मिलेगा। हम पैसे के लिए जंग नहीं लड़ते हैं, हम जंग लड़ते हैं अपनी भारत माता के लिए, मां भारती के लिए और मेरे देशवासियों के लिए। किसी भी जंग के बाद या कारगिल युद्ध में टाइगर हिल जो था उसको कैप्चर होने के बाद कभी भारतीय सैनिक ये नहीं सोचता है कि मुझे कितना बड़ा चेक मिलेगा, कितने डॉलर का, जैसे मैन ऑफ the match को कितने डॉलर का चेक मिलता है। अरे वो तो सिर्फ खेल की बात है, यहां तो हम जान को खेल जाते हैं, जान के ऊपर हम खेल जाते हैं। जैसे एक सैनिक कहता है, क्या मिला हमने कभी सोचा नहीं, देश को अपना लहू हमने दिया, लोग जीते हैं डरे सहमे हुए, मौत से आंखें मिला हमने जिया, गणित में विश्वास हम करते नहीं, काम पूरे जोश में हमने किया, लोग अमृत भी संभल कर पीते, यहां जहर तक हमने बिना पूछे पिया। जम्मू कश्मीर में यह जो परिस्थिति है यह बहुत साल पुरानी नहीं है। pakistan की एक थ्योरी थी जिसको द के थ्योरी बोलते हैं, K1, K2, K3। K1 theory जो थी वो थी ऑपरेशन काराकोरम। K2 जो थ्योरी थी वो थी खालिस्तान। आपको पता है पंजाब में ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ था, तब pakistan ने खालिस्तान नाम का एक अलग पंजाब का देश बनाने के लिए उन्होंने आतंकवादियों को ट्रेनिंग दिया था। लेकिन इस खालिस्तान का जो एजेंडा था, इस एजेंडा को हमारे भारतीय सेना ने पूरा नेस्तनाबूद कर दिया था।
तीसरी इनकी जो थियोरी है जम्मू कश्मीर की, जिसके लिए आज imrankhan दर दर भटक रहा है, हर देश में जा रहा है और हर देश से उसे सिर्फ और सिर्फ नकारा जा रहा है। उसकी pakistan की नाक कट गई है, यहां तक कि यूनाइटेड नेशंस ने भी उन्हें बोल दिया है कि कश्मीर ये pakistan का मसला नहीं हो सकता, क्योंकि कश्मीर ये भारत का अभिन्न अंग है। तो फिर ये थियोरी जो है pakistan की, ये क्यों जन्मी? कभी आपने सुना है कि pakistan में जिस प्रकार भारत में जो ब्रांड्स फेमस हैं, भारत में बिग बाजार है, भारत में इंफोसिस, परसिस्टेंट नाम के बड़े बड़े कॉर्पोरेट सेक्टर्स हैं, भारत में इतने सारे अच्छे अच्छे ब्रांड्स हैं, वैसे कभी आपने सुना है कि pakistan किसी एक ब्रांड के लिए या किसी एक नाम के लिए मशहूर है? क्या कोई बड़ी फैक्ट्री pakistan में है जिसके लिए वो पूरी दुनिया में मशहूर है? क्या एक कोई चीज है pakistan में जिसके लिए दुनिया में वो जाना जाता है? एक pakistan सिल्क नाम का एक कपड़ा होता था जिसके लिए pakistan बहुत मशहूर था, लेकिन आजकल वो भी लुप्त होता जा रहा है। उसका कारण यह है कि pakistan आज कर्जे में डूबा हुआ है। pakistan के पास इतने भी पैसे नहीं हैं कि वो आज अगर युद्ध शुरू हो जाए भारत के साथ तो 1 या 2 दिन तक ये युद्ध चला सकेगा। pakistan के पास सिर्फ इतना पैसा है, 2 दिन से ज्यादा pakistan हमारे साथ युद्ध नहीं लड़ सकता, इतने भी पैसे उसके पास नहीं है। अरे मैं तो इतना तक कहती हूं, pakistan से जो F-16 विमान आए थे, जिनको विंग कमांडर अभिनंदन ने गिराया था, वो विमान ऊपर वाले की कृपा से वापस जा सके, वरना pakistan के पास इतना भी ईंधन नहीं था कि वो विमान वापस जा सकता था। इतनी pakistan की गई गुजरी हालत है, आर्थिक परिस्थिति इतनी उसकी बेकार है कि जिसकी कोई हद नहीं। और उसका कारण यह है, हमारे देश में भारतीय सेना ये देश के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर करती है, लेकिन pakistan में pakistan की सेना ये सिर्फ और सिर्फ अपने जेबें भरने का काम करते हैं। आपकी जानकारी के लिए, pakistan में pakistan की सेना ये फैक्ट्रीज चलाती है, कपड़े बनाती है, अलग अलग प्रोडक्ट्स बनाते हैं वो, जैसे हिंदुस्तान लीवर है, लैक्मे है हमारे देश में, जैसे रसना है, मैगी है, वैसे pakistan आर्मी इनके फैक्ट्रीज है वहां पर। हर pakistan जनरल के पास कम से कम 10 एकड़ से ज्यादा जमीन है।
धंधा चलता है वहां पर pakistan आर्मी का, और इसीलिए आम नागरिक के पास पैसा नहीं होता है, खाने के लिए रोटी नहीं होती है। और ये pakistan की परिस्थिति है, और इसीलिए ये इतनी बुरी हालत है। इसीलिए pakistan का कोई भी ब्रांड ये दुनिया में फेमस नहीं है। तो फिर भाई pakistan ये पूरी दुनिया में किस नाम से जाना जाएगा? एक राष्ट्र बना है Pakistan, Islamic State of Pakistan. तो कुछ ना कुछ तो हमने करना चाहिए ताकि पूरी दुनिया में हमारा नाम हो, ताकि पूरी दुनिया हमें पहचाने। तो साहब pakistan ने एक सस्ता सुंदर टिकाऊ नुस्खा सूझा। वो सस्ता सुंदर टिकाऊ ये कौन सा नुस्खा है? आतंकवाद। आतंकवाद सस्ता इसीलिए कि pakistan का नागरिक नहीं मारा जाता उसमें। आतंकवाद हम बनाते हैं कश्मीरियों को वहां पर ले जाकर उनको ट्रेनिंग देकर, और अगर मरते हैं तो वो कश्मीर के लोग हैं, pakistan के लोग नहीं है सब। इसीलिए हमारा कुछ नहीं जाता, इसीलिए सस्ता। सुंदर इसीलिए कि भारत को वो हल्के हल्के चाकू से काट काट कर भारत का खून बहाता रहे। उसको इंग्लिश में कहते हैं ब्लीड विथ 1000 कट्स। ये pakistan की थियोरी बहुत पुरानी है, इसीलिए सुंदर है और टिकाऊ इसीलिए है कि ये कारोबार जो है आतंकवाद का, ये 100 साल तक चल सकता है। प्रॉक्सी वॉर, आतंकवाद का कारोबार चलता रहेगा। आतंकवादियों को हम ट्रेन करते रहेंगे, भेजेंगे, एक को भेजेंगे, बोलेंगे जाओ नागपुर के 0 माइल चौक के ऊपर बॉम्ब फोड़ दो। वो बंदा शहीद हो गया, बॉम्ब फूट गया, भारतवासियों का खून बहा, pakistan खुश हो गया। सस्ता सुंदर टिकाऊ। लेकिन उसने ये कहा कि सिर्फ भारत का खून बहाएंगे तो दुनिया में हम कैसे मशहूर होएंगे? तो फिर क्या किया जाए? तो फिर थोड़ा सा और दुनिया में हलचल मचाएं। अफगानिस्तान, अफगान तालिबान, हक्कानी नेटवर्क, इस हक्कानी नेटवर्क को उन्होंने इतना ज्यादा उछाला और इतना ज्यादा इनको आतंकवादी बनाया कि अफगानिस्तान में यह आतंकवादियों का नंगा नाच शुरू हो गया। वो छोड़िए, pakistan ने ईरान तक को नहीं छोड़ा। ईरान में pakistan ने एक अलग आतंकवादी संगठन बनाया जिसका नाम है जुंदुल्लाह। इस आतंकवादी संगठन को भी pakistan बहुत बखूबी तरीके से चलाते हैं और इनके सारे आका ये बैठते हैं लाहौर में, रावलपिंडी में, क्योंकि रावलपिंडी में इनका आर्मी हेडक्वार्टर्स है।
GHQ Rawalpindi, यहां से इनका पूरा कारोबार चलता है। अब चलो, pakistan आतंकवादियों की एक फैक्ट्री है, इस नाम से तो एटलीस्ट मशहूर हो गया पूरी दुनिया में। तो इस मसले का हल क्या है? आपकी जानकारी के लिए, pakistan यह बहुत सालों से एक जिद्दोजहद में लगा हुआ है कि भारत के साथ सिर्फ आतंकवाद से ना लड़ा जाए, बल्कि अलग अलग तरीके से लड़ा जाए। यह अलग तरीकों से में से पहला है बौद्धिक आतंकवाद, दूसरा है इंफॉर्मेशन टेररिज्म, तीसरा है सोशल नेटवर्क टेररिज्म, और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण चीज है वो है साइकोलॉजिकल टेररिज्म। इन सारे तरफ से pakistan हमारे देश के ऊपर हावी हो रहा है। बौद्धिक आतंकवाद आपने कुछ साल पहले सुना होगा, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली में भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, ऐसे नारे हमारे युवक लगा रहे थे एक यूनिवर्सिटी में। और हमने क्या किया? सिर्फ कड़ी निंदा, बस कड़ी निंदा। उनके एक दो लीडर्स को हमने कुछ दिन के लिए जेल में रखा, बस। उसके बाद क्या किया हमने? कुछ नहीं किया। ना हमने उस यूनिवर्सिटी के खिलाफ कोई कड़े कदम उठाए। अरे एक तुम्हारे देश में कुछ नागरिक बोल रहे हैं कि भारत इस राष्ट्र का के टुकड़े टुकड़े हो जाए और हम शांति से बैठते हैं। हमारा खून गर्म नहीं होता, हमारा खून नहीं खौलता। इस मिट्टी के ऊपर उगा हुआ जो अनाज है उसे खाकर आपका शरीर बना है। आज इस मिट्टी के ऊपर उगे हुए कपास से जो कपड़ा बनता है उस कपड़े से हम अपने शरीर को ढकते हैं। आपको जो बनाया है वो इस मिट्टी ने बनाया है, तो क्या आपका खून नहीं खौलना चाहिए? कोई अगर इस मिट्टी के टुकड़े टुकड़े करना चाहे तो? क्या हुआ देश में? कहीं कुछ नहीं हुआ, कहीं किसी ने आवाज नहीं उठाई, कहीं किसी ने आंदोलन नहीं किया, क्योंकि भारत ये बहुत सहनशील देश है, बहुत सहनशील देश है। हम ऐसी चीजें नहीं करेंगे। लेकिन मैं आपको पूछती हूं, आजकल अगर आप भारत हिंदुस्तान के घरों घरों में जाइए, भाई भाइयों में झगड़ा होता है बंटवारे के लिए। घर के टुकड़े जब होते हैं तब उस घर के माता पिता को पूछिए उनके दिल पर क्या बीतती है। उस प्रकार हमारे दिल पर क्यों नहीं कुछ बीतती जब इस देश के टुकड़े होने की बात कोई करता है? क्या ये देश हमारा घर नहीं है? क्या इस देश में हम अपना घर समझकर नहीं रहते?
दूसरा बौद्धिक आतंकवाद, इस देश में एक डिबेट शुरू होता है कि क्या मैंने राष्ट्रगान के लिए खड़े होना चाहिए या नहीं। इतनी बड़ी नौबत आ गई, इतनी हिम्मत आ गई हमारे देश में। 52 सेकेंड्स आपको खड़े होने में दिक्कत होती है। मेरे देश का युवा बोलता है कि हम पिक्चर देखने जाते हैं एक एंटरटेनमेंट वाले माइंडसेट के साथ, वहां पर राष्ट्रगान अगर बजता है तो हमने खड़े क्यों होना चाहिए? मैं पूछती हूं, राष्ट्रगीत के लिए खड़े होने में आपको दिक्कत है ना? आज अगर हम सैनिक ये कहें कि हम सीमा के ऊपर क्यों खड़े रहें, हम नहीं खड़े रहेंगे, हम बैठ जाएंगे सीमा के ऊपर, जिसको आना है आ जाइए, सबसे पहले कौन चिल्लाएगा इस देश में? क्या हम सैनिक ऐसे कहते हैं? नहीं। क्या हम और आप अलग हैं? नहीं। क्या हमारी और आपकी सिखलाई अलग है? नहीं है। हम भी आप ही के जैसे इंसान हैं, हमें भी वही सिखाया गया है जो आपको सिखाया गया है, जय हिंद बोलो। लेकिन फिर भी आपके मुंह से ऐसी चीजें क्यों निकलती हैं जो राष्ट्र विरोधी हैं? हम क्यों महज कुछ सेकंडों के लिए खड़े नहीं हो सकते जो हमारा राष्ट्र का गीत है उसके लिए? दूसरे प्रकार के टेररिज्म पर आऊंगी मैं, इंफॉर्मेशन टेररिज्म। व्हाट्सएप के ऊपर आपको जो आजकल मैसेजेस आते हैं, ये सारे मैसेजेस ये pakistan के कुछ लोग हैं जो लोग भारत के नाम लेते हैं और भारतीय नामों के साथ ये मैसेज हमारे देश में फैलाते हैं। अनुच्छेद 370 निकलने के बाद कितने सारे मैसेजेस आपको आए होंगे कि भारत ने ये बहुत गलत कदम उठाया, मोदी सरकार ने ये गलत किया है, बेचारे लोग उनको वहां पर दवाइयां नहीं मिल रही, खाने को अनाज नहीं मिल रहा, सब्जियां नहीं मिल रही है, वो कैसे जी रहे होंगे, इतने दिनों से वहां पर कर्फ्यू है, कोई अस्पताल नहीं जा सक रहा है। ये कितने मैसेजेस कितने लोगों को वहां पर आए? हम सबको आए और हम सबको भी लगा बेचारे कश्मीरी लोग, क्या बीत रही होगी उन पर। लेकिन क्या हमने ये जानने की कोशिश की कि क्या वाकई में ऐसी परिस्थिति वहां पर है? वहां पर जम्मू कश्मीर में कर्फ्यू नहीं था, नहीं है। वहां पर सिर्फ section 144 लागू है। इसका मतलब यह है कि हम 5 लोगों से ज्यादा लोग इकट्ठे नहीं आ सकते एक जगह पर। वहां पर जो दुकानें बंद है वो किसकी वजह से बंद है? वो इन अलगाववादियों की वजह से बंद है जो दुकानदारों को धमकाते हैं कि तुमने अगर दुकान खोला तो तुम्हारे सीने को हम लोग चीर डालेंगे, गोलियों से भून डालेंगे। ये धमकियां जो आतंकवादी हैं, अलगाववादी हैं, वो इनको देते हैं।
तीसरा आतंकवाद, सोशल मीडिया। कितने वीडियोस आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा, फेसबुक पर देखा होगा, इंस्टाग्राम पर देखा होगा, जिन वीडियोस में आपने यह देखा होगा कि कश्मीरी एक औरत है जो चिल्ला रही है कि मेरे बच्चे को दवाई चाहिए, सीरियस है, लेकिन कर्फ्यू है, कोई मेरे बच्चे को नहीं ले जा रहा। क्या आपको वाकई में विश्वास होता है कि भारतीय सेना इतनी कठोर और निर्दयी हो गई कि कोई बच्चा अगर मर रहा है तो उसे अस्पताल भी ना जाने दे? हम हैं भारतीय सेना जिसने जम्मू कश्मीर में जब बाढ़ आया था तब अलगाववादी नेता Jammu Kashmir liberation front JKLF के जो प्रेसिडेंट है यासीन मलिक, जिसने हमारे भारतीय वायुसेना के 4 अफसरों को गोलियों से भून डाला था, उसको हमने उसके घर से उसको हमने रेस्क्यू किया था जब जम्मू कश्मीर में बाढ़ आई थी। हम वो सेना हैं जो इंसानियत के दम पर जीते हैं। हम वो भारतीय सेना हैं जिसके ऊपर आप सबसे ज्यादा विश्वास करते हैं। जब भी उत्तराखंड में आपदा आती है तब आप भारतीय सेना को बुलाते हैं। जब भी कोई ट्रेन का एक्सीडेंट होता है राहत कार्य के लिए भारतीय सेना को बुलाते हैं। केरला में बाढ़ आती है, राहत के लिए सेना को बुलाया जाता है। इतना तक नहीं, मुंबई में एक एल्फिंस्टोन ब्रिज गिर जाता है, उस ब्रिज को बनाने के लिए, रिपेयर करने के लिए भी आप भारतीय सेना को बुलाते हैं। अरे वो तो छोड़ दीजिए, एक छोटा सा बच्चा प्रिंस नाम का अगर ट्यूबवेल के अंदर भी गिर जाता है, उस ट्यूबवेल से उस बच्चे को निकालने तक के लिए आप भारतीय सेना को बुलाते हैं। इसका मतलब आप कितना विश्वास रखते हैं भारतीय सेना के ऊपर। और क्या आपको यह वाकई में लगता है कि भारतीय सेना इतनी निर्दयी होगी कि जम्मू कश्मीर में जब एक बच्चा मर रहा होगा तब उसको अस्पताल ना ले जा सके? चौथे प्रकार का जो आतंकवाद, साइकोलॉजिकल आतंकवाद, terrorism, psychological terrorism, psychological warfare, जो pakistan बहुत अच्छे तरह से सालों से चलाता आ रहा है। pakistan की एक संगठन है ISPR, आपने सुना होगा उसके बारे में, इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस। मोटे मोटे तौर पे ये जो इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस है, ये काम करती है कि लोगों को बताना भारतीय सेना क्या कर रही है या pakistan की सेना क्या कर रही है, भारतीय सेना को गाली देना और pakistan सेना कितनी अच्छी है यह बताना। लेकिन क्या आपको पता है कि ये ISPR ऐसे सेंसिटिव और डेलिकेट शब्दों में अपना ये जो मैसेज है उस मैसेज को भारतवासियों तक पहुंचाती है कि वाकई में हमको लगता है कि भारत ये pakistan के ऊपर अत्याचार कर रहा है। हमारे साइकोलॉजी के साथ खेलते हैं वो लोग, हमारी साइकोलॉजी के साथ खेलते हैं। और किस प्रकार खेलते हैं हमारी साइकोलॉजी के साथ, उसका उत्तम उदाहरण है कश्मीर।
जिस प्रकार कश्मीर में pakistan ने यह आतंकवाद फैलाया हुआ है और अलगाववादी जिस प्रकार से pakistan का एजेंडा कश्मीर में चलाते हैं, कश्मीर में लोगों को, युवकों को बुलाकर उनको समझाते हैं और बताते हैं कि भारत के जो सैनिक है वो तुम्हारे खिलाफ है, तुमको मारने के लिए आएंगे, इसीलिए तुम हथियार उठाओ पहले से ही। कश्मीर का सैनिक या कश्मीर का जो जवान होता है, जो युवा होता है, वो हथियार नहीं उठाता क्योंकि उसको सच सच विवेक बुद्धि है। लेकिन अलगाववादी उसे क्या समझाते हैं, अगर तुमने हथियार नहीं उठाए तो भारतीय सेना तुम्हें मार देगी। डर के मारे वो हथियार उठा देता है और आतंकवादी बन जाता है। इस प्रकार का एक साइकोलॉजिकल वॉरफेयर ये ISPR खेल रहा है। इस वॉरफेयर से लड़ने का हमारा किस प्रकार का जरिया होना चाहिए, किस प्रकार की हमारी रणनीति होनी चाहिए। कोई भी चीज अगर एक बार होती है तो उसे हम कहते हैं हादसा, दोबारा से होती है तो उसे हम कहते हैं वारदात, और फिर से अगर होती है तो उसे हम कहते हैं साजिश। जब से अनुच्छेद 370 यह कश्मीर से निकाला गया है, तब से pakistan एक बहुत बड़ी साजिश रच रहा है भारत के खिलाफ। 2016 में बुरहान वानी को जब भारतीय सेना ने मारा था, उसके बाद उरी में जो हमारी आर्मी की ब्रिगेड थी उसके ऊपर जो आतंकवादी हमला हुआ था, जिसमें 19 हमारे जवान शहीद हुए थे, उसके बाद हमारे देश ने बहुत सफलतापूर्वक सर्जिकल स्ट्राइक किया था, जहां हम पाक व्याप्त कश्मीर के अंदर घुसे थे, pakistan के अंदर घुस के हमने उनके सैनिकों को, उनके आतंकवादी लॉन्च पैड्स को हमने मारा था, नेस्तनाबूद कर दिया था। उसके बाद हमने बालाकोट एयर स्ट्राइक किया था। इन सारी चीजों के बाद pakistan में एक हलचल सी मच गई थी कि भारत अपनी नाक बहुत ऊपर निकाल रहा है। भारत की सरकार में इतना दम कहां से आ गया कि वो आतंकवाद का प्रतिशोध इस प्रकार ले रहा है कि हमारे देश में घुसने की जरूरत कर रहा है। और इस आग को हवा देने का काम और तेल डालने का काम हमारे देश के कुछ विरोधी पक्ष के नेता लोग कर रहे थे और आज भी कर रहे हैं। आज imrankhan यूनाइटेड नेशंस में जाकर हमारे विरोधी पक्ष नेताओं के कुछ वाक्य बोलता है अपने भाषण में, यह सबसे बड़ा प्रूफ है कि हम ही उनको मसाला देते हैं कि आप ये बोलिए। मुझे बताइए, चाहे आप कितने भी विरोधी मत के हो, चाहे आप कुछ भी सोचे, लेकिन क्या हमारी सच सच विवेक बुद्धि हमें नहीं बताती कि राष्ट्रहित ही सर्वोपरि है? राष्ट्रहित के लिए अगर हमें कुछ करना पड़े तो क्या उसमें दो राय होनी चाहिए? नहीं होनी चाहिए। लेकिन pakistan का ऐसा है ना कि राष्ट्र तो बन गए, pakistan बोलता रहा हमें कश्मीर दीजिए, कश्मीर चाहिए, कश्मीर चाहिए, कश्मीर छीनने की जो लड़ाई है वो जारी है। लेकिन जैसे एक बहुत मशहूर कहावत है, वो कहावत कुछ ऐसी है कि हम तो चले आए थे तेरे दरबार में झोली फैलाकर, ए तकदीर बनाने वाले तूने कमी न की, अब किसको क्या मिला ये मुकद्दर की बात है। pakistan को कश्मीर नहीं मिला, ये उसका मुकद्दर है, ये pakistan को समझना चाहिए, क्योंकि कश्मीर pakistan के लिए बना ही नहीं था। तो आज जो परिस्थिति है वो भारत ने बहुत अच्छे कदम उठाए हैं। भारत ने सबसे पहली चीज जो की है वो ये की है कि अपने देश की जो आर्थिक परिस्थिति है उसे बहुत मजबूत बनाया है। अभी कुछ महीनों के लिए मंदी है, लेकिन जब मजबूत हमारी आर्थिक परिस्थिति थी और होगी, तब हम पूरी दुनिया में विश्व गुरु ये बनकर उभरेंगे और उभरे थे, जिसकी वजह से आज भारत ये उन बहुत महत्वपूर्ण देशों में भारत का नाम गिना जाता है जो इस दुनिया में छाप छोड़ने वाले हैं। America, China, Russia, Bharat. हमारा देश इस दुनिया में चौथा ऐसा राष्ट्र है जिसके पास अंतरिक्ष में युद्ध लड़ने की तकनीक आ गई है।
क्या यह हमारे लिए काफी नहीं है? हमने हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है उसको हमने इतना मजबूत किया है कि हमने हर राष्ट्र से हमने दोस्ती की है, हर राष्ट्र में हम लोग आदान प्रदान करते हैं, हम लोग ट्रेड जो रिक्वायरमेंट्स है वो पूरे करते हैं और हर राष्ट्र के साथ हमारे स्ट्रेटेजिक रिलेशंस हैं। वो किस लिए हैं? वो इसलिए नहीं है कि हमें कुछ बनना है, लेकिन वो इसीलिए है कि भारत इस चीज पर विश्वास रखता है कि वसुधैव कुटुंबकम। और आज हमने हमारे जो प्रधानमंत्री है माननीय श्री नरेंद्र मोदी, इन्होंने अपनी प्रतिमा और देश की प्रतिमा को इतना ऊंचा कर दिया है कि अगले 10 सालों में भारत को कोई टेढ़ी आंखों से देखने की जरूरत नहीं करेगा। यूनाइटेड नेशंस के पटल पर माननीय नरेंद्र मोदी ने सिर्फ और सिर्फ भारत का विकास, भारत ने किस किस क्षेत्र में प्रगति की हुई है, भारत की विजन क्या है, इस बारे में बात की और उसी के विपरीत imrankhan ने सिर्फ और सिर्फ आतंकवाद की बात की और वहां पर उसने पूरी दुनिया को ललकारा कि अगर किसी ने pakistan का साथ नहीं दिया तो ये न्यूक्लियर देश है और ये दुनिया न्यूक्लियर वॉर देखेगी। उसने धमकी तक दे दी पूरी दुनिया को। imrankhan जैसे मूर्ख इंसान को से के मुंह से यही अपेक्षित था। सिर्फ imrankhan का साथ कुछ राष्ट्र दे रहे हैं और वो भी ऐसे राष्ट्र हैं जो अपने खुद के प्रॉब्लम्स के साथ जूझ रहे हैं। यूनाइटेड नेशंस में imrankhan गए कश्मीर का इशू लेकर, अनुच्छेद 370 निकालने के बाद यूनाइटेड नेशंस ने उन्हें नकार दिया। जिस जिस पटल पर गए वो वहां से उनको सिर्फ नन्ना का पाढ़ा मिला। तो अब pakistan क्या करे? pakistan के करीब 500 से ज्यादा ट्रेनिंग प्राप्त किए हुए आतंकवादी आज एलओसी के पास रुके हुए हैं, एलओसी पार करके हमारे देश में घुस आने के लिए और आतंकवादी हमलों को अंजाम देने के लिए। लेकिन वो हमारी भारतीय बहादुर फौज है जिनके डर की वजह से ये आतंकवादी अंदर घुस नहीं पाते हैं। भारतीय सैनिक कहता है, लाख पर्दों से करो तुम वार हम पर, हम तुम्हारे रूप को पहचानते हैं। अरे आग है हम, मत करो खिलवाड़ हमसे, हम जलाने का हुनर भी जानते हैं।
भारत की आगे की रणनीति क्या होगी? भारत को यह बहुत जरूरी है कि पंजाब और कश्मीर की जो बॉर्डर है उसे सील कर दिए जाए और हमारे देश में पल रहा बौद्धिक आतंकवाद के खिलाफ यहां पर इस ग्राउंड पर बैठे हुए हर नागरिक ने लड़ने की जरूरत है, क्योंकि राष्ट्रहित यह सर्वोपरि है। आपकी जानकारी के लिए 2020 में एक अलग प्रकार का आतंकवाद कश्मीर में निकलने वाला है, जिसका नाम है रेफरेंडम 2020, जिसको चलाने वाले हैं चावला नाम के खालिस्तान के लड़ने वाले एक आतंकवादी। खालिस्तान का यह नया मूवमेंट और आतंकवाद यह शुरू करने वाले हैं सन 2020 में। इसकी तैयारी भारत ने अच्छे से कर ली है, जिसके बारे में आप हाल ही में पेपर में पढ़ रहे होंगे कि कुछ ड्रोन्स पंजाब के बॉर्डर पर पाए गए थे, पाकिस्तानी ड्रोन्स, जिन्होंने कुछ हथियार ड्रॉप किए थे हमारी इंटरनेशनल बॉर्डर के ऊपर। यह उसी की शुरुआत है। लेकिन इस चीज का मुंह तोड़ जवाब हमारी भारतीय सेना जरूर देगी, और जिसके लिए हमने पूरी दुनिया से एक साठगांठ बनाने की हमारी कोशिश जारी रखी है। हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर चाइना गए थे, अमेरिका गए थे, इन सारे स्ट्रेटेजिक रिलेशंस के ऊपर उन्होंने बात करी है और इस चीज का हम जरूर मुंह तोड़ जवाब देंगे pakistan को। इसका हर भारतवासी को विश्वास होना चाहिए। और एक चीज है जिसे हमने ध्यान में रखनी चाहिए कि pakistan ये चुप बैठने वाला राष्ट्र नहीं है, वो कभी भी कुछ भी कहीं पर भी कर सकता है। इसीलिए हमने ये छोड़कर निश्चिंत नहीं रहना चाहिए कि भारतीय फौज है वो हमारी रक्षा करेगी। हमने भी जागरूक नागरिक होने का दायित्व निभाना चाहिए। हम सब देश के नागरिक हैं, हमारा भी देश के लिए कुछ कर्तव्य बनता है। हम जब हक की मांग करते हैं और बोलते हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हक लिखे गए हैं, तो कहीं पर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे ड्यूटीज भी लिखे गए हैं। हमने क्या करना चाहिए एक अच्छे राष्ट्रभक्त सिटीजन होने के नाते, वो भी लिखा गया है। एक अच्छा नागरिक होने के नाते हमने क्या करना चाहिए यह भी लिखा हुआ है। और उसके चलते जरूरी है कि हम सबने बहुत जागरूक रहना चाहिए।
कहीं पर भी हमको कोई अगर दिखे जिसके ऊपर हमें संशय आए, तुरंत आपने पुलिस को इन्फॉर्म कर देना चाहिए, तुरंत अपने गांव के पंचायत या सरपंच को इन्फॉर्म कर देना चाहिए। कहीं पर भी आपको कोई अभी अगर चीज दिखती है जो पड़ी हुई है रास्ते के ऊपर, जिसे कोई उठा नहीं रहा है, तुरंत उसके बारे में आपको जानकारी देनी चाहिए। सजग रहना, जागरूक रहना, यह बहुत ज्यादा जरूरी है। और एक चीज है जो हम सब कर सकते हैं, और वो है कि हम सब संगठित हो सकते हैं हमारे देश को बल देने के लिए, हमारी सेना को बल देने के लिए, क्योंकि संगठन में शक्ति है, यह हम सबको पता है। और हम संगठित तभी होंगे जब हम अपने आप के सारे जो मतभेद हैं, मनभेद हैं, वो सारे भूल जाएंगे और राष्ट्र के लिए हम सब जब इकट्ठे खड़े हो जाएंगे तब हम संगठित होंगे। आज की परिस्थिति में जब हमें pakistan जैसे एक बदमाश राष्ट्र का धोखा है, तब हमें संगठित रहने की बहुत जरूरत है। ऐसा नहीं है कि हमारे देश में कुछ कम बहादुर सैनिक हैं या कुछ कम लोग हैं जो ये लड़ाई सोशल मीडिया पर लड़ रहे हैं। बहुत लोग हैं, बहुत लोग ये लड़ाई लड़ रहे हैं। हमारे सेना के कुछ अफसर हैं, लेफ्टिनेंट जनरल सैयद अता हसनैन, हाल ही में वो प्रहार समाज जागृति संस्था यानी मेरी संस्था के एक कार्यक्रम में मैंने उन्हें प्रमुख अतिथि के रूप में बुलाया था। हर साल ये हमारी संस्था उस वीर सैनिक को श्रद्धांजलि देती है जिसे अशोक चक्र मिलता है किसी भी ऑपरेशन में शौर्य दिखाने के लिए। अगर वो जीवित होता है तो उन्हें हम बुलाते हैं, अगर वो जीवित नहीं होता तो उनकी वीर पत्नी को हम बुलाते हैं और नागपुर में भव्य कार्यक्रम करते हैं जहां पर हम उनका सत्कार और सम्मान करते हैं और हमारी संस्था के द्वारा 51,000 रुपए की राशि देते हैं। उसका कारण यह है कि नागपुर ने एक भी कर्फ्यू नहीं देखा अपने कार्यकाल में। नागपुर ने कहीं पर भी कोई भी खून खराबा नहीं देखा। इसलिए नागपुर वासियों को यह बताना जरूरी है कि एक सैनिक किस प्रकार रहता है, किस प्रकार जीवन जीता है, किस प्रकार देश के लिए लड़ता है और उसके परिवार जो होता है वो किस प्रकार गौरवान्वित महसूस करता है, यह दिखाना बहुत जरूरी है। क्योंकि नागपुर के लोग ये बेसिकली शांतिप्रिय लोग हैं। नागपुर के लोगों में ये देशभक्ति की भावना जो है वो बहुत प्रखरता से है और उसी भावना को और उजागर करने के लिए हम ये कार्यक्रम करते हैं। इस कार्यक्रम में हमने जनरल अता हसनैन को प्रमुख अतिथि के रूप में बुलाया था। इनका अगर आप YouTube पर देखें, अगर आप Facebook पर देखें, Twitter पर देखें, तो इनके इतने सारे भाषण हैं।
जो सिर्फ और सिर्फ भारतीयता के ऊपर है। और इस साल हमने जिनका सत्कार किया था वो थी मोहतरमा महजबीन अख्तर। इनके पति लांस नायक नजीर अहमद वाणी जम्मू कश्मीर के बड़गाम जिले के हैं, साउथ कश्मीर में है, जहां पर आतंकवाद फैला हुआ है। वहां के ये सैनिक थे और वहां पर आतंकवादियों से मुठभेड़ करने में 4 आतंकवादियों को उन्होंने मार गिराया और अपने छाती के ऊपर उन्होंने गोलियां झेली और वीर गति को प्राप्त हो गए। इस बहादुर सैनिक को मरणोपरांत राष्ट्रपति द्वारा और देश द्वारा अशोक चक्र से सम्मानित किया गया था। इसकी वीर पत्नी कश्मीर से यहां पर आई थी और हम क्या पढ़ते हैं कि कश्मीर में लोग आमतौर पर घूम नहीं सकते। ये जब मोहतरमा यहां पर आई थी नागपुर में, तब हमने सबने उनको पूछा कश्मीर में हालात किस प्रकार हैं, तो वो हंसने लगी और कहा कश्मीर में हुआ क्या है मैडम, सब बढ़िया तो है। और हम किस प्रकार की खबरें सुनते हैं यहां पर, वो खबरें सुनकर हम फॉरवर्ड भी करते हैं, उन खबरों को फैलाते भी हैं। इस प्रकार का माहौल देश में शुरू होना बहुत जरूरी है और इस प्रकार के माहौल को हमने और बढ़ाना चाहिए, जहां पर हम एकता से हम लोग संगठित होकर एक प्रखर राष्ट्र के रूप में उभरे। अंत में मेरा समय समाप्त हो गया है 1 घंटे का। कहने के लिए बहुत कुछ है, बहुत सारी बातें हैं, लेकिन अंत में सिर्फ एक आह्वान आपको करना चाहूंगी मैं कि अपने बेटे तथा बेटियों को भारतीय सेनाओं में भर्ती होने से ना रोके। अगर आपके बच्चे कहते हैं कि मुझे भारतीय सेना में भर्ती होना है तो उन्हें प्रोत्साहन दे, उनका हौसला बढ़ाएं, क्योंकि आपकी जानकारी के लिए मेरे भारतीय सेना में आज अफसरों की कमतरता है। हमें जरूरत है बहादुर ऑफिसर्स की, हमारे भारतीय सेना को जरूरत है बहादुर सैनिकों की, क्योंकि आमतौर पर यह डर होता है कि मेरा बच्चा अगर भारतीय फौज में भर्ती हुआ तो बहुत जल्दी ऊपर चला जाएगा, लेकिन यह बहुत गलतफहमी है। आप सब जानते हैं हम सब जिंदा हैं, एक न एक दिन मौत आनी तो है। हम सैनिक कहते हैं मरने की कोई वजह तो होनी चाहिए, हमारे लिए वजह है राष्ट्र, देश। देश के लिए लड़ते हुए जो मर जाए, भगवत गीता में लिखा है कि वो स्वर्ग को पाता है, और क्या चाहिए।
द्वितीय महायुद्ध के बाद एक स्टडी निकाला गया था, एक एवरेज निकाला गया था कि युद्ध भूमि में कितनी गोलियां चलती है और कितने सैनिक मरते हैं। आपको यह जानकर आश्चर्य लगेगा और शायद अच्छा भी लगेगा, 1,27,000 गोलियां जब युद्ध भूमि में चलती है तब जाकर एक सैनिक शहीद होता है। और हम मरने से डरते हैं। आप माननीय श्री नितिन जी गडकरी का वक्तव्य सुनिए पार्लियामेंट में कि हमारे देश में हर 4 मिनट में एक युवक की मौत होती है रोड एक्सीडेंट के ऊपर। बताइए, सुरक्षित जगह कौन सी है, युद्ध भूमि या आपके रास्ते? तो फिर क्यों आप अपने बच्चों को रोकते हैं भारतीय फौज में जाने से? अरे मौत आई है, आपको आ ही जाएगी कहीं पर भी। एक बहुत सुंदर कहावत टक के ऊपर लिखा था, गाए जा मस्ती के तराने ठंडी आहें भरना क्या, गाए जा मस्ती के तराने ठंडी आहें भरना क्या, अरे मौत आई तो मर भी लेंगे, मौत से पहले मरना क्या। हम क्यों ये सोचकर कि फौज में जाएगा तो मर जाएगा, इसीलिए मेरे बेटे ने नहीं जाना चाहिए, ये सोचकर अपने बच्चे की प्रगति को रोकते हैं। क्यों ये करते हैं हम? मौत की क्या किससे यारी है, आज उनकी तो कल हमारी बारी है। क्या पता कहीं पर भी किसी को बैठे बैठे हार्ट अटैक आ जाए और मर जाए। तो ये गलत फहमियां हमने निकालनी बहुत जरूरी है। दूसरी एक गलत फहमी है कि मेरा बच्चा बहुत होशियार है, मुझे उसे आईआईटी में भेजना है, आईआईएम में भेजना है, उसे विदेश भेजना है, बहुत होशियार है। अगर मैंने उसको फौज में भेजा तो उसकी जो होशियारी है वो वेस्ट हो जाएगी। आपकी जानकारी के लिए, गया वह जमाना जहां युद्ध लड़ा जाता था तलवारों से और भालों से। आजकल का जो जमाना है वो है मॉडर्न वॉरफेयर का। आजकल जब हम बात करते हैं, मैंने जिन टेररिज्म की बात करी थी उसी प्रकार के वॉरफेयर भी हम लड़ते हैं। आजकल हम बात करते हैं न्यूक्लियर वॉरफेयर की, missile warfare, rocket warfare, psychological warfare, biological warfare, chemical warfare, information warfare, cyber warfare, communication warfare. इतने प्रकार के अलग अलग वॉरफेयर लड़ने के लिए मुझे बताइए आप, दिमाग तो चाहिए ना, होशियारी तो चाहिए। तो फिर अगर आपका बच्चा होशियार होगा तो his brilliance will be sharpened if he joins the forces. उसकी होशियारी और निखरेगी।
आपके बच्चों के जो पंख हैं, उन पंखों को काटिए मत। अगर आपके बच्चों को भारतीय फौज में भर्ती होना है तो उन पंखों को बल दीजिए और अपने बच्चों को उड़ान भरने दीजिए खुले आसमान में। यह जरूरी है। अपने बच्चों को बुजदिल मत बनाइए। मेरे देश की जो भावी पीढ़ी है, इस भावी पीढ़ी ने बहुत बहादुर होने की जरूरत है, क्योंकि मेरे देश की जो भावी पीढ़ी है वो जब बहादुर बनेगी, वो युवा पीढ़ी जब सक्षम बनेगी, जब शारीरिक रूप से ताकतवर बनेगी, जब मानसिक रूप से सुदृढ़ बनेगी, तब जाकर मेरा देश ये पूरी दुनिया के ऊपर राज करेगा। और ये जरूरी है और ये करेगा जरूर। भविष्य आपके हाथों में है। आप किस प्रकार के संस्कार अपने बच्चों को देते हैं या आपके हाथों में। किस प्रकार से आप अपने बच्चों को बड़ा करते हैं या आपके हाथों में है। बहुत ज्यादा लाड़ प्यार से अपने बच्चों को मत बिगाड़िए। बच्चों को, जैसे हम इंग्लिश में कहते हैं ना, teach your children to learn the harder way. हम बहुत बच्चों को सहूलियत देते हैं और सहूलियत देने के बाद जब वो ग्रेजुएट बन जाता है और जब कंपटीशन के युग में जाता है, कंपटीशन के जमाने में जब जब वो जाता है और तब जब उसे विफलता मिलती है, तब उस चीज को वो सहन नहीं कर पाता। आप उसे इतने आसान जिंदगी मत दीजिए। अपने बच्चों को कठोरता का सामना करने के लिए सिखाइए, ट्रेनिंग दीजिए। ये बहुत जरूरी है, क्योंकि आगे जो जमाना आने वाला है वो बहुत ज्यादा कॉम्पिटिटिव युग है। इसमें हर कदम के ऊपर कंपटीशन रहेगा। उस हर कंपटीशन को सहन करने के लिए आपके बच्चे में मानसिक और शारीरिक रूप से ताकत होनी बहुत जरूरी है। और इन सारी चीजों से लड़ने के लिए हमें ही उनको बल देना भी बहुत जरूरी है। मुझे लगता है pakistan और भारत ये विषय नेवर एंडिंग विषय है। इसके ऊपर जितना चाहे उतना बोलना समय कम पड़ जाता है, लेकिन मुझे दिए गए समय में मुझे आशा है कि मैंने जितना ज्ञान या जितना भी आप कुछ बोला है वो आपको समझ तो आया होगा, लेकिन इसके साथ साथ मेरा जो अंत में मैसेज मैंने आपको दिया था कि मेरे देश की भावी पीढ़ी को आपको बल देना है, मजबूत करना है, उसे भी ध्यान में रखिए। अंत में मैं उन चंद वाक्यों को कहकर अपना भाषण समाप्त करना चाहती हूं जो मुझे लगता है हर भारतवासी के मन का वो वाक्य होना चाहिए, ना कि सिर्फ एक सैनिक का वाक्य होना चाहिए। हर भारतवासी के दिल में यह भावना होनी चाहिए, यदि देश हित मरना पड़े मुझको सहस्त्रों बार भी, यदि देश हित मरना पड़े मुझको सहस्त्रों बार भी, तो भी न मैं इस कष्ट को निज ध्यान में लाऊं कभी। कारण सदा ही मृत्यु का देशोपकारक कर्म हो, हे ईश भारतवर्ष में शतबार मेरा जन्म हो, शतबार मेरा जन्म हो, शतबार मेरा जन्म हो। जय हिंद।